आज की इस वीडियो में मैं आपको बीए प्रोग्राम का जो ये कोर्स है इसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा और बीए प्रोग्राम के अंदर जितने भी सब्जेक्ट्स होते हैं इन सब की इन्फॉर्मेशन आपको दूंगा। तो इसकी पूरी डिटेल आपको मैं बता दूंगा ताकि आपको कोई भी कोई कन्फ्यूज़न ना रहे। अभी नेक्स्ट मंथ से आपकी ऑनलाइन क्लासेस या ऑफलाइन जिस भी मेथड में डीयू आपको पढ़ाएगा वो आपकी स्टार्ट होने वाली है। कुल मिला के मतलब आपकी जो फर्स्ट ईयर की क्लासें हैं वो नवंबर से स्टार्ट हो जाएंगी। और आपको पता होना चाहिए अगर आपने बीए प्रोग्राम में एडमिशन लिया है तो बीए प्रोग्राम में कितने सब्जेक्ट होते हैं और आपको वहां पर जाके कौन कौन से सब्जेक्ट पढ़ने हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपनी इस वीडियो को। और आपको बताना चाहूँगा अगर आपकी कोई इंक्वायरी हो, कोई क्वेश्चन हो, आप हमें Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, हमारा यूज़र नेम आपके सामने है। और आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि आपको हम इसी चैनल पे बीए प्रोग्राम के अंदर हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस और आपकी ईवीएस जितना भी आपको मतलब पढ़ाना है वो हम पूरा कोर्स आपको यहाँ पर प्रोवाइड करवाएंगे। कैसे हम अच्छे मार्क्स ला सकते हैं बीए प्रोग्राम के अंदर, फर्स्ट ईयर में हम कैसे अच्छा स्कोर कर सकते हैं, क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए हमारी, वो सारा कुछ हम आपको इस चैनल पे प्रोवाइड करवाने वाले हैं। ये चैनल स्पेशल आप ही के लिए है जो अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट्स हैं, तो आपको जुड़े रहना है और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है ताकि हमें भी मोटिवेशन मिले। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपनी इस वीडियो को। तो आपको बताना चाहूँगा कि जो आपका बीए प्रोग्राम होगा वो तीन साल का कोर्स होगा जिसके अंदर सेमेस्टर्स के अंदर ये बटा होता है, ठीक है। छः सेमेस्टर होते हैं आपके टोटल और तीन साल का ये कोर्स होता है। सेमेस्टर का मतलब है जैसे आप अगर स्कूल लेवल पे आपने देखा हो तो आपने कभी सुना होगा कि मतलब फर्स्ट टर्म सेकंड टर्म, ठीक है। जब हम साल को दो मतलब भागों में बांट देते हैं और दो बार पेपर होते हैं, उसी प्रकार से कॉलेज लेवल पे आके भी दो सेमेस्टर होते हैं एक साल के अंदर, ठीक है, फर्स्ट सेमेस्टर और सेकंड सेमेस्टर। तो साल में दो बार ही आपके एग्जाम होते हैं यहाँ पे। और इस तरीके से टोटल छः सेमेस्टर होते हैं, एक साल में दो सेमेस्टर होते हैं। तो टोटल तीन साल का आपका ये बीए प्रोग्राम का कोर्स होने वाला है जिसमें छः सेमेस्टर होंगे आपके और आपके दो सेमेस्टर एक साल के अंदर होते हैं। तो यहाँ से आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, डिटेल्स बताता हूँ आपको बीए प्रोग्राम की, ठीक है, कि ये एक अंडर ग्रेजुएट कोर्स है, मतलब ये ग्रेजुएशन का कोर्स होता है और ये तीन साल का होता है, इसके अंदर छः सेमेस्टर होते हैं। अब हम बात करेंगे इसका कोर्स स्ट्रक्चर क्या होता है, बीए प्रोग्राम के अंदर आपको क्या-क्या सब्जेक्ट पढ़ने होते हैं, इस पूरे मतलब इसका क्या इसकी बनावट होती है कोर्स की, ठीक है। तो हमारे सबसे पहले तो दो होते हैं डिसिप्लिन सब्जेक्ट्स। जब आपने अभी सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन अपने सेलेक्ट करे होंगे एडमिशन कराते time, history plus pol science या पोल साइंस प्लस इकोनॉमिक्स, तो आपको पता होगा कि आपने जो कॉम्बिनेशन सेलेक्ट किए हैं वो जो कॉम्बिनेशन आपने चुने थे दो, उसी को हम कहते हैं डिसिप्लिन सब्जेक्ट्स। मतलब उन दो को आधार बनाकर आपने बीए प्रोग्राम में एडमिशन लिया है। मतलब आपके जो यहाँ पर बीए प्रोग्राम के अंदर टोटल चार सब्जेक्ट होने वाले हैं, जिसमें जो शुरू के दो सब्जेक्ट होंगे आपके मेन सब्जेक्ट होंगे जो कि डिसिप्लिन सब्जेक्ट होंगे, जो तीनों साल आपको पढ़ने हैं। जैसे अगर आपने हिस्ट्री प्लस पोल साइंस का कॉम्बिनेशन लिया है तो आपको तीनों साल हिस्ट्री प्लस पोल साइंस पढ़ाई जाएगी, ठीक है। और आपको मतलब ये दो सब्जेक्ट आपके पास तीनों साल रहने वाले हैं। अगर आपके जो दो डिसिप्लिन, चाहे वो कोई भी हो, चाहे फिर वो संस्कृत प्लस पोल साइंस लिया हो आपने, संस्कृत प्लस हिस्ट्री लिया हो, या कोई भी कॉम्बिनेशन आपने बनाया है, वो कॉम्बिनेशन के अंदर का जो सब्जेक्ट है वो आपके पास तीनों साल रहने वाला है। तो जो चार सब्जेक्ट टोटल होंगे उसमें से दो सब्जेक्ट तो आपके वो होंगे जो कि डिसिप्लिन होंगे, और तीसरा सब्जेक्ट होता है MIL. अब जब मैं खुद कॉलेज में गया था, जब मेरा डे वन था, तो मुझे भी नहीं पता था कि MIL वगैरह क्या होता है, इतना डीपली मुझे नहीं पता था। पर धीरे धीरे जैसे जैसे एक्सपीरियंस मिला तो मतलब एक जो न्यू स्टूडेंट होता है, जब वो फ्रेशर होता है तो उसको बहुत सारे डाउट्स होते हैं दिमाग में। तो तीसरा सब्जेक्ट जो होता है वो आपका MIL होता है, और MIL का मतलब होता है मॉडर्न इंडियन language. हमारे आधुनिक भारत के अंदर जितनी भाषाएं बोली जाती हैं उसमें से कोई भी भाषा का आप मतलब एक सब्जेक्ट ले सकते हो, चाहे हिंदी हो, इंग्लिश हो, ठीक है, संस्कृत हो, तेलुगु हो, मलयालम हो, जो भी आप मॉडर्न इंडियन language का सब्जेक्ट आप लेना चाहो आप ले सकते हो। तो तीसरा सब्जेक्ट आपका language सब्जेक्ट होगा। चौथा सब्जेक्ट जो होता है इसको हम कहते हैं AECC. और AECC अब क्या होता है ये भी मैं आपको डीपली बताने वाला हूँ। तो आपको समझ में आ गया, टोटल आपके चार सब्जेक्ट होंगे, दो डिसिप्लिन होंगे, ठीक है। ये मैं आपको फर्स्ट ईयर के बारे में बता रहा हूँ, और जब आप फर्स्ट ईयर अपना कंप्लीट कर जाओगे तो सेकंड ईयर का स्ट्रक्चर भी आपको समझाऊंगा, क्योंकि अगर अभी मैं आपको तीनों साल का स्ट्रक्चर समझा दूंगा तो आपको बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो जाएगी। तो अभी जब आपका एडमिशन हुआ है तो आप फर्स्ट ईयर में जाओगे तो फर्स्ट ईयर में आपको जाते ही जो चीज़ें देखनी है वो मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। तो दो आपके डिसिप्लिन सब्जेक्ट होंगे जो आपने कॉम्बिनेशन लिए थे बीए प्रोग्राम में, तीसरा आपका MIL सब्जेक्ट होगा language का जो कि होता है, और चौथा होगा AECC. अब ये AECC की फुल फॉर्म क्या होती है, इसमें कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाया जाता है, आइए हम देखते हैं आगे। तो आपको समझ में आ गया कि मान लो अगर आपने एग्जाम्पल के लिए बताता हूँ, आपने हिस्ट्री प्लस पॉलिटिकल साइंस का कॉम्बिनेशन लिया है तो पेपर वन और पेपर टू, मतलब आपके टोटल चार पेपर होंगे बीए प्रोग्राम के अंदर। जो पेपर वन होगा, मान लो आपका हिस्ट्री प्लस पोल साइंस का कॉम्बिनेशन है, तो जो पेपर वन होगा वो हिस्ट्री का होगा, पेपर टू आपका पॉलिटिकल साइंस का होगा। तो ये आपके शुरू के दो पेपर जो होंगे, शुरू के दो सब्जेक्ट जो होंगे, ये डिसिप्लिन सब्जेक्ट होंगे। आपको पूरा स्ट्रक्चर दिमाग में बसा लेना है ताकि आगे जाके आप कहीं भी कंफ्यूज ना हो। तो शुरू के जो दो सब्जेक्ट होंगे आपके वो डिसिप्लिन होंगे, हिस्ट्री प्लस पोल साइंस अगर आपने लिया है तो, या अगर आपने कोई और लिया होता तो वो शुरू के दो जो होंगे आपके डिसिप्लिन सब्जेक्ट होंगे। डिसिप्लिन का मतलब है जो आपने कॉम्बिनेशन में लिया है। आगे चलते हैं, अब MIL क्या होता है। MIL जो होगा मॉडर्न इंडियन language, मैंने आपको बताया था कि MIL में हिंदी, संस्कृत, इंग्लिश या और भी कोई ऐसी language जो आप लेना चाहो वो आप इसमें पढ़ सकते हो। और उसके बाद आता है AECC. अब AECC का मतलब होता है एबिलिटी इन्हेंसमेंट कोर्स, ठीक है, एबिलिटी इन्हेंसमेंट कोर्स। इसके अंदर आपको फर्स्ट ईयर में जब आप, आप जाओगे तो आपको EVS और इंग्लिश में से ऑप्शन दिया जाएगा। अब आप यहाँ पर सोचोगे कि मतलब यहाँ पे दो बार इंग्लिश कैसे आ गई? आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा MIL के अंदर भी इंग्लिश लिखा हुआ है और AECC के अंदर भी इंग्लिश लिखा हुआ है। तो आपको बता दूं जो MIL के अंदर आप इंग्लिश पढ़ोगे वो अलग होगी और जो AECC में इंग्लिश आपको पढ़ाई जाएगी वो कम्युनिकेशन वाली होगी और वो अलग होगी। तो आप अगर हिंदी नहीं पढ़ना चाहते तो आप अपने देखो, आप अगर शुरू के दो सब्जेक्ट तो आपके डिसिप्लिन रहेंगे, वो तो परमानेंट है। तीसरा जो अगर MIL का सब्जेक्ट है, आप अगर हिंदी नहीं पढ़ना चाहते तो आप इंग्लिश ले सकते हो और अपने AECC के अंदर भी इंग्लिश आप ले सकते हो, ठीक है। तो दो दो इंग्लिश आप पढ़ सकते हो बीए प्रोग्राम के अंदर। और अगर आप चाहो तो हिंदी इंग्लिश भी ले सकते हो कि आप MIL में हिंदी ले सकते हो, मॉडर्न इंडियन language का जो सब्जेक्ट है आपका, और आप AECC के अंदर आप EVS ले सकते हो, ठीक है। EVS एनवायरमेंटल साइंस जो हमारी होती है। तो इसमें AECC जो सब्जेक्ट है इसके अंदर फर्स्ट ईयर में आपको दो सब्जेक्ट आपको दिए जाते हैं, आपको पढ़ने ही पढ़ने हैं। आपको छः महीने EVS पढ़ना होता है, छः महीने इंग्लिश। मतलब कहने का मतलब है एक साल का जो आपका टाइम होगा उसमें आपको एक सेमेस्टर EVS पढ़ाई जाएगी और एक सेमेस्टर में आपको इंग्लिश पढ़नी होगी। तो अगर आप मान लो फर्स्ट ईयर में अब आप जाओगे तो आपका ये पहला सेमेस्टर है, आप जाते ही AECC के अंदर या तो आप EVS ले सकते हो या तो आप इंग्लिश ले सकते हो। अगर अभी EVS लोगे तो आप जब आप अपने सेकेंड सेमेस्टर में जाओगे तो आपको वहाँ पर इंग्लिश मिल जाएगी। अगर आप इंग्लिश अभी लेते हो तो आपको सेकेंड सेमेस्टर में EVS मिल जाएगी। अब मैं आपको बता दूं कि जो MIL होता है आपका सब्जेक्ट, मॉडर्न इंडियन language का जो सब्जेक्ट है जिसमें आपको language के बारे में पढ़ाया जाता है, उसको हम तीन भागों में बांटते हैं, ठीक है। MIL सब्जेक्ट को तीन भागों में बांटा जाता है, ए बी सी, ठीक है, चाहे वो Hindi A, Hindi B, Hindi C. अब ये ए बी सी का क्या होता है ये भी बहुत सारे फ्रेशर स्टूडेंट्स को नहीं पता होता। ऐसा खुद मैंने एक्सपीरियंस किया था, मुझे खुद इतना डिटेल में नहीं पता था कि ये हिंदी ए बी क्या होगा और किस तरीके से ये सारे सब्जेक्ट बने हुए हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि MIL के अंदर जो ये तीन कैटेगरी बांटी जाती है, जो आपकी language होगी, मान लो आपने हिंदी ली है MIL के अंदर, तो हिंदी ए, हिंदी बी और हिंदी सी, आपको इन तीनों में से कोई एक मिलेगी। और अब ये क्या होता है इसका आइए देखते हैं। तो MIL सब्जेक्ट के अंदर ABC का मतलब क्या होता है, ये आपका क्वेश्चन होगा। तो इसमें है कि जो स्टूडेंट ने क्लास ट्वेल्थ तक जो है अगर हिंदी पढ़ी है तो वो हिंदी ए पढ़ेगा कॉलेज में, और अगर किसी स्टूडेंट ने क्लास टेंथ तक हिंदी पढ़ी है और उसने इलेवन ट्वेल्थ में नहीं पढ़ी तो वो हिंदी बी पढ़ेगा। और अगर किसी स्टूडेंट ने हिंदी को जो है मतलब आठवीं क्लास तक पढ़ा हो या थोड़े कम लेवल पे पढ़ा हो तो हिंदी सी पढ़ेगा वो। और इस तरीके से जो इंग्लिश होती है वो भी, इसका भी यही फॉर्मेट होगा। अगर किसी स्टूडेंट ने ट्वेल्थ तक इंग्लिश पढ़ी है तो वो इंग्लिश ए पढ़ेगा, अगर किसी स्टूडेंट ने टेंथ तक इंग्लिश पढ़ी है सिर्फ तो वो इंग्लिश बी पढ़ेगा। और इस तरीके से ये आपका फॉर्मेट चलता है। तो अगर आपने ट्वेल्थ तक हिंदी में पढ़ा है, सॉरी हिंदी सब्जेक्ट को पढ़ा है तो आपको हिंदी ए मिलेगा MIL सब्जेक्ट के रूप में, ठीक है। तो सिंपल सी ये बात थी जो मैंने आपको समझाई।
आपको आशा करता हूँ समझ में आ रहा होगा। दो तो डिसिप्लिन आपको समझ में आ गए होंगे आपके, हिस्ट्री और पोल साइंस, या जो भी आपने लिया है अपने डिसिप्लिन पेपर में। अब जो तीसरा सब्जेक्ट आपका है MIL, आपको बता दिया मैंने, ये language सब्जेक्ट होता है, हिंदी, संस्कृत या इंग्लिश, इसमें से कोई भी आपको एक सेलेक्ट करना होता है जो आप पढ़ सकते हो language. और उस language के सब्जेक्ट को तीन भागों में बांटा गया है, और जिसने ट्वेल्थ तक हिंदी पढ़ी होगी वो हिंदी ए पढ़ेगा, जिसने टेंथ तक पढ़ी होगी वो हिंदी बी पढ़ेगा, और इसी तरीके से ये पूरे लेवल्स मैंने आपको बताए। AECC में मैंने आपको बताया ये एबिलिटी इनहेंसमेंट कोर्स होता है, जिसके अंदर आपको फर्स्ट ईयर में दो सब्जेक्ट मिलते हैं जो कि पहले सेमेस्टर और दूसरे सेमेस्टर में आपको पढ़ने को मिलते हैं। पहले सेमेस्टर आप ईवीएस लोगे तो दूसरे सेमेस्टर आप इंग्लिश AECC पढ़ोगे, पहले सेमेस्टर में अगर इंग्लिश लोगे तो दूसरे सेमेस्टर आपको ईवीएस, मतलब ये आपको पढ़ना ही पढ़ना है AECC का जो ये सब्जेक्ट है। अब आगे बढ़ते हैं, मैं आपको एक अपने बारे में थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा कि मेरा जो कोर्स है, मैं सेकेंड ईयर में हूँ अभी, और मैं हिस्ट्री प्लस पोल साइंस मेरा कॉम्बिनेशन है, मैंने बीए प्रोग्राम लिया है और मैं हिंदू कॉलेज से हूँ, नॉर्थ कैंपस में है ये हिंदू कॉलेज, अगर आपने सुना हो, कोएड में नंबर वन कॉलेज है ये। और जो मेरे सब्जेक्ट हैं, जो मेरे फर्स्ट सेमेस्टर में जब मैं आपकी तरफ फ्रेशर था तो मेरे पास जाते ही जो मुझे मिला था वो हिस्ट्री प्लस पॉलिटिकल साइंस, ये मेरा डिसिप्लिन थे। और डिसिप्लिन का मतलब होता है जो आपके परमानेंट सब्जेक्ट हैं जो आपने कट ऑफ के टाइम पे चुने थे। और उसके बाद जो मेरा तीसरा सब्जेक्ट था वो हिंदी ए था, MIL के रूप में, language के रूप में। और मेरा चौथा सब्जेक्ट जो था वो इंग्लिश AECC था, ठीक है। तो मैंने इंग्लिश को AECC के रूप में चुना था। जब मैं फिर सेकेंड सेमेस्टर में गया तो मेरे पास ईवीएस आ गई थी AECC के रूप में। तो आपको समझ में आ गया। तो आपको एग्जाम्पल बता दूं बीए प्रोग्राम के, जैसे डिसिप्लिन के, जैसे कोई हिस्ट्री प्लस पॉलिटिकल साइंस का कॉम्बिनेशन लेता है तो कोई इंग्लिश इकोनॉमिक्स का लेता है, कोई हिंदी फिलोसफी का लेता है, या कोई संस्कृत प्लस पॉलिटिकल साइंस का कॉम्बिनेशन लेता है। तो ये जो प्लस होता है बीच में, जो ये दो सब्जेक्ट में आप बीए प्रोग्राम में एडमिशन लेते हो, यही आपके डिसिप्लिन सब्जेक्ट होते हैं परमानेंट, जो आपके तीन साल तक आपके पास रहने वाले हैं। अब मैं आपको बता दूं पूरा स्ट्रक्चर आपको मैंने समझा दिया है। बीए प्रोग्राम के अंदर कितने सब्जेक्ट होते हैं, चार होते हैं, दो डिसिप्लिन होंगे और MIL और AECC. अब आपको बता दूं कि आने वाली वीडियोस में इसी चैनल पे आपको हिंदी MIL जो होगा उसका पूरा सिलेबस बता दिया जाएगा, हिस्ट्री का पूरा सिलेबस बताया जाएगा, पॉलिटिकल साइंस डिसिप्लिन का पूरा सिलेबस बताया जाएगा, इंग्लिश MIL जो है उसका भी सिलेबस बताया जाएगा, इंग्लिश AECC का भी जो पूरा सिलेबस होगा वो भी आपको बताया जाएगा, और ईवीएस का भी पूरा सिलेबस आपको बताया जाएगा। तो आपको कहीं भी भटकने की ज़रूरत नहीं है, आपको पूरा सिलेबस, पूरा कोर्स आपको इस चैनल पे अवेलेबल रहेगा। तो इस वीडियो में इतना ही आपको बताना था। बीए प्रोग्राम का स्ट्रक्चर आपको बता दिया है, आने वाले वीडियोस में पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स का भी स्ट्रक्चर आपको मैं बताने वाला हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन दबा दें ताकि आने वाले वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहें। और कमेंट बॉक्स में आपको बताना है वीडियो कैसी लगी, वीडियो को शेयर कर दें। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।